जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे बिहार शिक्षक भर्ती को लेकर। BPSC TRE 3.0 का Exam जो है कैंसिल हो गया है और री Exam का किसी भी तरह का अभी तक नोटिस जो है आपको नहीं आया है बीपीएससी की तरफ से। तो जितना जल्दी हो नोटिस हो जाए उतना अच्छा है। देखिए, Exam कैंसिल कराना ही मकसद नहीं था, जो री Exam पे भी अब हम लोग को आवाज़ उठाना होगा कि री Exam जल्द से जल्द दिया जाए, ठीक है। कहीं ऐसा ना हो जो ये वैकेंसी है, ये पूरा जो भर्ती है ठंडे बस्ती में चला जाए और इलेक्शन ख़त्म होने के बाद फिर पता ही आपको क्या सीन होने वाला है। ठीक है, जब से बीपीएससी का पेपर लीक हुआ है और ईओयू टीम ने छानबीन करना शुरू हुआ है तो आपको बहुत कुछ पढ़ने और सुनने को मिल जाता होगा जिससे कि आश्चर्यजनक लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोलकाता के प्रेस से पहले भी हो चुका है पेपर लीक, जहाँ पे आपको पता है कि ऑफलाइन पेपर अभी चलता है। ऑफलाइन पेपर में जो है क्वेश्चंस का छपाई कहाँ होता है तो कोलकाता में होता है। ये किसी को पता नहीं होता, ये सब जो है ना गुप्त रखा जाता है, ठीक है। तो अब तो ऑलरेडी जांच में सब कुछ सामने आ रहा है। ये एक चीज़ तो अच्छा है कि जो ईओ टीम है पूरा निष्पक्ष होकर अभी तक जाँच कर रही है, किसी भी तरह का उसके दबाव नहीं बनाया जा रहा। और मैं चाहूँगा कि दबाव ना बनाया जाए। अगर सरकार दबाव नहीं बनाती है ई ओ टीम पर तो आपको बहुत कुछ सामने आएगा, बहुत कुछ सामने आ जाएगा, ठीक है। सब के सब इसमें मिले हुए हैं, सारे का नाम आएगा। देखिए, कोलकाता के प्रेस से पहले भी हो चुका है पेपर लीक। अगर पहले हो चुका है और ये जो है ये आ, जो मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, ये देखिए पेपर में छपा हुआ खबर है, ठीक है, पेपर में छपा हुआ खबर है, तो ऐसे ही नहीं इसको कोई भी आया जस्ट बस बस बोलना शुरू कर दिया है। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी के द्वारा ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा के तीसरे चरण में हुए पेपर लीक मामले में अभियुक्तों से पूछताछ जारी है, ठीक है। ईओ टीम जो है अभी पूरी तरह से छानबीन कर रही है अच्छे से। इसमें आर्थिक अपराध इकाई को कई नई जानकारियां मिली हैं। अगर ये जांच, ये छानबीन चलता रहे ना तो देखिए आपको बहुत कुछ सामने आएगा। रिमांड पर लिए गए आरोपियों से हुई पूछताछ और बरामद दस्तावेजों की जांच में राजफाश हुआ है कि कोलकाता के जिस प्रिंटिंग प्रेस को प्रश्न पत्र का छपाई का ठेका मिला था वहां से पहले भी कुछ प्रतियोगिता परीक्षाओं के प्रश्न पत्र लीक हो चुके हैं। अच्छा, ये जो इतना बड़ा बात है, जो बीपीएससी इतनी बड़ी विभाग, क्या इसको ये सब मालूम नहीं होता है? आप कहाँ पे क्वेश्चन छपा रहे हैं, किसको क्वेश्चन छपने के लिए दे रहे हैं, ये सब तो जांच पीच कर, छानबीन करने के बाद देना चाहिए ना। बीपीएससी छोटा मोटा आयोग तो नहीं है, पब्लिक सर्विस कमीशन का जो Exam लेती है, इतने बड़े ऊंचे लेवल का जो Exam कंडक्ट कराती है, तो इस तरह से इतना छोटा, इतना माइनर सा मिस्टेक कैसे हो सकता है, कैसे कर सकते हैं? जिस प्रिंटिंग प्रेस का रिकॉर्ड ख़राब है, जिसका जो है मालिक जो पहले से जेल जा चुका है, तो उसको फिर उसी को पेपर छपाई देने का मतलब क्या है, क्या मकसद है? यही नहीं, कोलकाता के इस प्रिंटिंग प्रेस का मालिक प्रश्न पत्र लीक के आरोप में जेल भी जा चुका है। अब देखिए, ये सब क्या लगता है आपको बीपीएससी पता नहीं की होगी जिसको पेपर छपने के लिए दे रहा है क्वेश्चंस पेपर। आप समझते हैं कितना बड़ी जिम्मेदारी होता है कि ऐसे प्रिंटिंग प्रेस को देने का क्या मतलब है। अब ईओयू इस बात की जांच कर रही है कि बीपीएससी ने पहले से बदनाम प्रिंटिंग प्रेस को प्रश्न पत्र ही छपाई का काम क्यों दिया। ऑब्वियसली ये तो सवाल सबके मन में आएगा, आपके सवाल आपके मन में आएगा, मेरे मन में आएगा, हर एक के मन में आएगा कि जब वो पहले से बदनाम था, उसका रिकॉर्ड पहले से था, उसका मालिक पहले जेल जा चुका था, वो पहले भी ये सब कर चुका था, तो उसी को पेपर आपको जो है छपाई क्यों दिया गया? सबसे पहला सवाल यही है। तो देखिए, सारे के सारे इसमें मिले हुए हैं, ये बहुत बड़ा जो है ना गिरोह है, ये मतलब मिला हुआ भगत है। बस छात्रों के जीवन के साथ सिर्फ खेला जा रहा है और कुछ नहीं है, बस ये एक मजाक है।
धंधा करने वाले धंधा कर रहे हैं और छात्र जो है सिर्फ अपने मेहनत कर रहे हैं, उसको ये भी नहीं पता है कि उसके पीठ पीछे क्या चल रहा है। एक जो गरीब छात्र होता है, मेधावी छात्र होता है, वो सोचता है ईमानदारी के दम पे, मेहनत के दम पे सिलेक्शन लेगा, लेकिन कैसे ले सकता है जब यहाँ पे ऊपर से नीचे तक इसमें इन्वॉल्व है। बीपीएससी ऐसा काम कैसे कर सकती है? उसका रिकॉर्ड चेक करना चाहिए था, जांच करना चाहिए था, उसके सब कुछ रिकॉर्ड जांच करने के बाद उसको देता पेपर छपने के लिए। आयोग को पहले से इसकी जानकारी थी या नहीं थी? अब ऐसा थोड़ी हो सकता है कि, कि कहीं भी गए मुंह उठा के और पेपर छापने के लिए दे दिए। क्वेश्चंस पेपर है, ये लीक होने का चांसेस होता है, बहुत सारा जिम्मेदारी होता है, बहुत सारे छात्रों का जीवन का सवाल होता है। तो ऐसे कैसे आप दे सकते हैं बिना रिकॉर्ड जाने? अगर आप रिकॉर्ड चेक किए, जब आपको पता चला होगा तो फिर भी आप क्यों दिए इसमें? कहीं साठ गांठ तो नहीं है, कहीं पैसा लेके तो नहीं दिया गया है। तो सारा जांच होना चाहिए, क्योंकि देखिए ये छात्रों का सवाल है, जीवन का सवाल है। प्रिंटिंग प्रेस का मालिक प्रश्न पत्र लीक के आरोप में जेल जा चुका था। मतलब आप सोचिए कितना बड़ा यहाँ पे मतलब आश्चर्यजनक वाली बात है, इतना इतना बड़ा गलती कैसे कर सकता है बीपीएससी? छोटा मोटा विभाग तो नहीं है, बिहार का सबसे बड़ा एजेंसी है जो कि बड़े सिविल सर्विस एग्जाम कंडक्ट कराती है। ईओयू ने शिवम और अनिकेत को रिमांड में लेकर पूछताछ की है। ठीक है, ये दोनों लोग पे पूछताछ करना है और पूछताछ करना चाहिए, बहुत अच्छे से छानबीन करना चाहिए। फरार आरोपियों की तलाश में हो रही है छापेमारी। अब देखिए, अगर यहीं पे अगर इसी प्रिंटिंग प्रेस से बीपीएससी bpsc tre 2 का और टीआरई ओ का, TRE 1 का भी अगर पेपर छपा था तो ऑब्वियसली जो बात है उसमें भी कुछ ना कुछ ज़रूर घोटाला हुआ होगा, कुछ ना कुछ ज़रूर घपला हुआ होगा। तो अच्छे से जांच छानबीन करना चाहिए। इसीलिए ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है जो TRE 2 जो होगा और TRE 1 होगा ये सब रद्द हो सकता है। देखिए रद्द तो नहीं होगा और होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जेन्युइन छात्र हैं। अगर मान लीजिए 100 का सिलेक्शन हुआ होगा तो उसमें 80 छात्र तो जेन्युइन होंगे ना, तो जो जेन्युइन छात्र हैं उसके साथ गलत नहीं होना चाहिए। जिसका जो सही है, जो ईमानदारी से अपने मेहनत पे दम पे जॉब लिए है, उसके साथ कुछ गलत नहीं होगा। लेकिन बाकी सभी जो कैंडिडेट है, सभी जो सेलेक्टेड है, TRE 2 का जांच विन शुरू हो चुका है अंदर ही अंदर। अगर आप गलत हैं, अगर आपने गलत तरीके से लिया है, कुछ भी आपका गलती है, तो जल्द से जल्द आप वहाँ से रिज़ाइन दे दें या खुद को सरेंडर कर दें, अन्यथा आप पे कार्रवाई होगा। कार्रवाई होने के बाद आपको पता ही है क्या हो सकता है। लेकिन सवाल पूछना होगा आपको, हमको, हम सभी को मिलकर सवाल पूछना होगा बीपीएससी से कि जब पहले से उस प्रेस का पेपर लीक हो चुका है, उसका मालिक जेल जा चुका है, तो उसी प्रिंटिंग प्रेस पे जो है प्रश्न पत्र छपने के लिए क्यों दिया गया? आपको, हमको, सभी को आगे आके ये सवाल करना होगा। देखिए हम लोग छात्र हैं, हम लोग तैयारी कर रहे हैं, तैयारी करने के बाद हम लोग जॉब ले रहे हैं, लेकिन हम लोग का भी योगदान होता है ना एक देश निर्माण में, एक बिहार को आगे करने के, आगे लाने के, एक सबके संपूर्ण बिहार को जो है आपको आ, बनाने के लिए, विकसित बनाने के लिए, तो हम लोग का भी योगदान है। तो हम लोग को सवाल करना होगा। सिर्फ पढ़ के एग्जाम दे के सिर्फ रटंतु विद्यार्थी बनने से नहीं होगा, सिर्फ सिलेक्शन लेने से नहीं होगा, हम लोग को भी जिम्मेदार एक नागरिक बनना होगा, सवा, सवाल पूछना होगा, सरकार से आवाज़ उठाना होगा। तो सभी को मिलकर पूछना होगा कि ऐसा गलती क्यों किया, ये छात्रों का जीवन का सवाल था, ऐसा गलती नहीं करना चाहिए था। फिर भी पता नहीं, देखिए छानबीन सब कुछ जारी है। अगर EOU पे किसी भी तरह का दबाव नहीं बनाया जाए तो बहुत कुछ सामने आएगा, जो आना भी चाहिए, नहीं तो फिर वही होगा जो होता आ रहा है, paper leak, paper leak, paper leak. बाकी किसी भी तरह का अपडेट होने से मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में ज़रूर कमेंट करके बताएं, और मैं चाहूँगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
और अपना तैयारी बनाए रखिए, जल्द से जल्द आपको देखिए कुछ ना कुछ री EXAM के बारे में नोटिस सुनने को मिलेगा। Thank you so much for watching this video, God bless you all.